पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि ताई के पापा के विल के अनुसार ताई को पाल से शादी करनी होगी, तभी उसे उसके पापा की विरासत मिलेगी। तो ताई जबरदस्ती पाल से शादी कर लेता है, पर शादी के बाद इन दोनों के बीच की दूरियां भी धीरे धीरे खत्म होने लगती है और ताई को पाल से प्यार हो जाता है। और ताई हर मुमकिन कोशिश करता है कि वो पाल को खुश रखे और पाल भी ताई के साथ बहुत ही खुश रहती है। आगे विसेट की तबीयत अचानक खराब हो जाती है तो ताई को अपने पापा की बहुत ही फिक्र होती है। तो विसेट कहता है अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी बेटी का ख्याल रखना, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि मेरे जाने के बाद तुम मेरी बेटी का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखोगे। तो ताई कहता है पापा आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं, आपको कुछ भी नहीं होगा, अभी तो आपको मेरी शादी देखनी है, मेरे बच्चों को गोद में खिलाना है, आपको कुछ भी नहीं होगा। दूसरी तरफ पिन किसी को भी कहीं भी नहीं मिल रही होती है तो वो लोग पागलों की तरह पिन को इधर उधर ढूंढ रहे होते हैं, पर उन्हें कहीं भी पिन का अता पता नहीं मिल रहा होता है। आगे कोंग अपनी बहन को कॉल करती है और उसे मिलने के लिए बुलाती है। तो पाल अपनी बहन से मिलने के लिए जाती है और वो अपनी बहन को पुलिस को सरेंडर करने को कहती है, क्योंकि अगर उसने कुछ भी नहीं किया है तो पुलिस उसे बाइज्जत बरी कर ही देगी। तो कोंग अपनी बहन को कहती है प्लीज मुझे माफ कर दो बहना, मेरी वजह से तुम्हें बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा, लेकिन मैंने ताई के पापा को नहीं मारा है, उल्टा मैं प्रॉब्लम में फंस गई हूँ। अगर मैंने उन माफिया को सही टाइम पर पैसे नहीं दिए तो वो मुझे जान से मार डालेगा। प्लीज मेरी बहना हेल्प करो और प्लीज कहीं से पैसे का इंतजाम करो, उसके बाद तुम मुझे जो कहोगी मैं वो करूंगी। तो पाल अपनी बहन की हेल्प करने के लिए पैसों का इंतजाम करती है, पर उसके पास इतने पैसे नहीं होते जो वो अपनी बहन को दे सके कि तभी वहाँ पर ताई आ जाता है और उससे पूछता है कि उसे पैसों की क्या जरूरत पड़ गई है, मैं तो तुम्हारी सारी जरूरतों को पूरा करता ही हूँ। तो पाल कहती है मेरी भी कुछ जरूरतें हैं, मैं भी खुद को पैम्पर करना चाहती हूँ, इसलिए मुझे पैसों की जरूरत है। तो ताई कहता है अगर तुम्हें पैसों की जरूरत है तो मैं तुम्हें देता हूँ। और ताई उसे खुद को पैम्पर करने के लिए पैसे देता है और कहता है अगर तुम मेरी अच्छी वाइफ बनकर रहोगी और अपने पति को खुश रखोगी तो मैं इससे ज्यादा भी तुम्हें पैसे दूंगा। और यहाँ पर ताई अपनी वाइफ के साथ फ्लर्ट करने लगता है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों का क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। आगे पाल ताई को कोंग के बारे में बताने की कोशिश करती है, पर उसे डर लगता है कि अगर ताई को कोंग के बारे में पता चल गया तो वो कोंग को जान से मार डालेगा। इसलिए पाल अपने पति को कोंग के बारे में नहीं बता पाती और खुद फैसला करती है कि वो खुद इस प्रॉब्लम को सुलझाएगी। इसलिए वो अपने ही पति के पैसे चोरी करके कोंग के पास जाती है उसे पैसे देने के लिए और उसे कहती है कि वो भी उसके साथ चलेगी उन माफियों से मिलने के लिए और वो खुद इस मामले को हैंडल करके उसके बाद वो उसे पुलिस के हवाले कर देगी। पर कोंग उसके साथ जाने से मना कर देती है, उल्टा पैसे लेकर वहां से भागने लगती है। लेकिन तभी वहां पर ताई आ जाता है क्योंकि उसे पता चल गया होता है कि उसकी वाइफ ने उसके पैसे चोरी किए हैं। तो वो कोंग के पीछे जाता है और उसे अपने साथ पुलिस स्टेशन ले जाने लगता है, पर कोंग उसके साथ जाने से मना कर देती है, उल्टा उसे हाथापाई करने लगती है। तो ताई अपना बचाव करता है और उसे नीचे गिरा देता है। तो कोंग यहाँ पर भी नौटंकी करने लगती है पाल के सामने कि उसका पति उसे जान से मारने की कोशिश कर रहा है। तो पाल अपनी बहन को मुसीबत में नहीं देख पाती क्योंकि वो अपनी बहन से बहुत प्यार करती है। इसी वजह से वो अपने पति से लड़ाई करने लगती है क्योंकि उसे पता होता है कि ताई कोंग से बहुत ही नफरत करता है और वो अपने नफरत में किसी भी हद तक जा सकता है, जिस वजह से दोनों Husband Wife में लड़ाई होने लगती है। पर ताई अपनी वाइफ से लड़ाई करता है पर वो उसे हर्ट नहीं करता और कोंग इसी मौके का फायदा उठाकर ताई के सर पर वार कर देती है और अपनी बहन को वहां से ले जाने लगती है। पाल को ताई की ऐसी हालत नहीं देखी जाती और वो जाने से मना कर देती है। पर उसकी बहन कहती है कि अगर तुम यहाँ पर रही तो ये तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा और वो अपनी बहन को बहला फुसलाकर वहाँ से लेकर चली जाती है। और पाल भी अपनी बहन की बातों में आकर ताई को उसी हाल में छोड़कर वहाँ से चली जाती है। पर उसे ये नहीं पता होता कि उसकी बहन उसे धोखा देगी, क्योंकि उसकी बहन ने पहले ही साथेब से एक डील करके रखी होती है कि वो पाल को किसी भी कीमत पर उसके पास लेकर आएगी, पर पाल को इस बारे में कुछ भी पता नहीं होता।
इधर
ताई इसी हाल में पाल के पीछे जाता है, जिस चक्कर में उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो पानी में गिर जाता है। तो सातेब ताई को पानी में डूबते हुए देखता है, पर वो उसकी हेल्प नहीं करता, क्योंकि अगर ताई जिंदा रह गया तो ताई पाल को कभी भी नहीं छोड़ेगा और पाल कभी भी उसकी नहीं हो पाएगी। इसलिए सातेब ताई को पानी में मरता हुआ छोड़कर वहां से चला जाता है और बेचारा ताई देखता ही रह जाता है। इधर कोंग पाल को धोखा देकर फिर से वहां से भाग जाती है कि तभी वहां पर साथेब आता है और वो पाल को सहारा देता है और उसे अपने घर लेकर जाता है और उसे कहता है कि अब से तुम यहीं पर रहोगी, अब मैं तुम्हें किसी भी प्रॉब्लम का सामना करने नहीं दूंगा और वो उसे हग कर लेता है। तो पाल उसकी सारी बकवास सुन लेती है क्योंकि उसका दिमाग काम नहीं कर रहा होता है। आगे सातेब की फैम आगे सातेब के पेरेंट्स को भी पाल के बारे में पता चल जाता है। तो सातेब के पेरेंट्स पाल को ढेर सारे पैसे देते हैं सातेब से दूर रहने के लिए। तो पाल उन लोगों से वादा करती है कि वो सातेब की लाइफ में कभी भी नहीं आएगी और वो ये कहकर सातेब के घर से निकल जाती है। आगे सातेब को जब इस बारे में पता चलता है तो वो अपने पापा से खूब लड़ाई करता है, पर उसके पापा उसकी एक बात भी नहीं सुनते, उल्टा सातेब को ऑर्डर देते हैं कि जो लड़की हमने तुम्हारे लिए पसंद की है तुम्हें उसी लड़की से शादी करनी होगी, क्योंकि वो लड़की हमारी कंपनी के लिए बहुत ही फायदेमंद है। पर सातेब अपने डैड की बात नहीं सुनता, जिस वजह से इन तीनों में जमकर लड़ाई हो जाती है और सातेब के पापा को चोट लग जाती है और उनकी हालत गंभीर हो जाती है। तो सातेब अपने पापा को हॉस्पिटल ले जाने लगता है, पर उसकी मॉम उसे रोक देती है और कहती है अगर तुम्हारे पापा को होश आ गया तो वो तुम्हें कभी भी वो करने नहीं देंगे जो तुम करना चाहते हो। क्या तुम चाहते हो कि पूरी जिंदगी तुम्हारे पापा तुम पर हुक्म चलाएं, इसलिए इन्हें इसी हालत में छोड़ दो। तो सातेब अपनी मॉम की बात मान लेता है और अपने पापा को ऐसी ही हाल में छोड़ देता है। इधर पिन के साथ बहुत ही बुरा होता है, एक बंदा उसके बेघर होने का फायदा उठाता है और उसकी लाइफ पूरी तरह बर्बाद करके वहां से चला जाता है। आगे आगे पुलिस को पिन बहुत ही बुरी हालत में मिलती है तो वो लोग उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं, जहां पर डॉक्टर विसेट को बताते हैं कि उसकी बेटी के साथ असॉल्ट हुआ है। ये बात जानकर तो विसेट को बहुत बड़ा सदमा लगता है, जिस वजह से उसकी मौत हो जाती है। तो पिन अपने साथ हुए हादसे और पापा के जाने के गम में इतने सदमे में चली जाती है कि वो पूरी तरह पागलों की तरह करने लगती है। उसे हर जगह ताई दिखने लगता है, जिस वजह से वो पूरी तरह पगला जाती है। तो उसकी आंटी अपनी भतीजी की ऐसी हालत देखकर बहुत ही बुरा फील करती है, क्योंकि वो अपनी भतीजी से जान से भी ज्यादा प्यार करती है। आगे ते को होश आता है तो वो किसी को भी नहीं पहचानता, क्योंकि उसकी याददाश्त चली गई होती है और उसकी आंखों की रोशनी भी कम हो गई होती है। तो पिन ते की ऐसी हालत देखकर खूब रोती है, वो भी फूट फूट कर। तो आंटी अपनी भतीजी की इज्जत बचाने के लिए और उसे उसका प्यार दिलवाने के लिए वो पिन को ये कहती है कि वो इस मौके का फायदा उठाए, वैसे भी ते पाल के बारे में भूल गया है, अगर तुम उसे कहोगी कि तुम उसकी वाइफ हो तो वो तुम्हारी सारी बातें मानेगा। और यहाँ पर पिन अपनी आंटी के साथ मिलकर ते की पूरी लाइफ को बदल देती है। वो ते को ये बताती है कि वो उसकी वाइफ है और उसका नाम ते नहीं बल्कि त्राई है। और यहाँ पर पिन ते की पूरी पहचान को ही बदल देती है। तो ते भी पिन की सारी बातों पर यकीन कर ही लेता है क्योंकि वो उसका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती है। आगे वो दोनों एक Husband Wife की तरह एक साथ रहने लगते हैं। तो ताई पिन को अपनी वाइफ समझकर उसे खूब प्यार करता है, पर ये दोनों कभी भी एक साथ सो नहीं पाते क्योंकि पिन अपने साथ हुए उस हादसे को नहीं भूल पाती जिस वजह से वो ताई के करीब नहीं जा पाती।
तो ताई को ये सब बहुत ही अजीब लगता है।
तो पिन अपनी इस खामी को छुपाने के लिए ताई से झूठ बोलती है कि जब उसका एक्सीडेंट हुआ था ना तब वो बहुत ही डिप्रेशन में चली गई थी, जिस वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो गई है।
और यहाँ पर
पिन ताई को ये नहीं बताती कि वो उस हादसे की वजह से पूरी तरह पागल हो गई है और वो अपना इलाज पागल खाने में करवा रही है।
और
पिन ये सारी बातें ताई से छुपा कर रखती है और टाइम टू टाइम और टाइम टू टाइम पागल खाने जाते रहती है अपना इलाज करवाने के लिए। और ताई को ये बताती है कि वो अपना डिप्रेशन का इलाज करवा रही है ताकि वो उसके करीब जा सके और वो जल्द से जल्द उसके बच्चे की माँ बन सके। तो ताई उसकी सारी बातों पर यकीन करता है क्योंकि पिन उसे सारे लोगों से दूर रखती है जो कि ताई की सच्चाई जानते हैं और उसके साथ एक दूर ठिकाने पर रहती है जहाँ पर ताई को कोई भी नहीं जानता। और बेचारा ताई छह साल इसी झूठ में जीता है कि पिन उसकी वाइफ है और उसका नाम त्राई है। इधर पाल छह साल में एक प्यारे से बेटे की माँ बन चुकी होती है जो ताई और उसका बेटा होता है।
तो नीतू
पूरी कोशिश करती है कि वो अपने बेटे की सारी जरूरतों को पूरा कर सके, पर वो ज्यादा कुछ नहीं कर पाती क्योंकि वो सिलाई करके कितना ही पैसा कमा लेगी जिससे वो अपने बेटे की अच्छी परवरिश कर सके। तो उसकी दोस्त याओ उसे कहती है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक जॉब केयर टेकर का और वो बहुत अच्छे पैसे दे रहे हैं। तो पाल उस जॉब को करने के लिए चली जाती है और वहां जाकर उसकी मुलाकात ताई से होती है। तो पाल जैसे ही ताई को देखती है वो जाकर उसे गले लगा लेती है, पर ताई उसे पहचानने से इनकार कर देता है। तो पाल ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे पाल को पता चलता है कि ताई और पिंक की शादी हो चुकी है। ये बात जानकर तो उसे बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है। आगे ताई पाल से पूछता है कि तुमने तभी मुझे हग किया, क्या तुम मुझे जानती हो? पर पाल उसे कुछ भी नहीं बताती। तो ताई अपने मुंह से ही पाल को बता देता है कि छह साल पहले उसका एक एक्सीडेंट हो गया।
उस एक्सीडेंट में मेरे सर पर काफी चोट लगी थी जिस वजह से मेरी याददाश्त चली गई और मेरी आंखों की रोशनी कम हो गई। मुझे बिना चश्मे के कुछ ज्यादा साफ नहीं दिखता,
लेकिन मेरी वाइफ मुझसे बहुत प्यार करती है, वो हमेशा मेरा ख्याल रखती है। तो पाल जैसे ये सारी बातें सुनती है तो उसे बहुत ही रोना आता है कि ताई क्या से क्या हो गया है, लेकिन वो ताई की लाइफ में दखल नहीं देती क्योंकि ताई अपनी नई लाइफ में बहुत ही खुश होता है, इसलिए वो उस जॉब को छोड़कर चली जाती है। आगे जब ताई को पता चलता है कि पाल जॉब छोड़कर चली गई है क्योंकि उसके बेटे की तबीयत अचानक खराब हो गई है, तो ताई को ये बात सुनकर थोड़ा बुरा लगता है, पर उसे खुद पता नहीं चलता कि उसे बुरा क्यों लग रहा है। कि तभी उसे पाल के बेटे की फोटो मिलती है जो पाल से एक्सीडेंटली छूट गया होता है। तो ताई उस फोटो को अपने पास रख लेती
है। आगे पिन भी अपना ट्रीटमेंट करवाकर घर वापस आ जाती है और ताई पिन के साथ टाइम स्पेंड करता है, पर ताई को अंदर ही अंदर से कुछ खालीपन महसूस होता है और उसे पास्ट की कुछ झलकियां याद आती है जिसमें से उसे पाल का नाम याद आता है। तो ताई अगले दिन रूज से पाल के बारे में पूछने के लिए जाता है तो रूज पाल के बारे में कुछ भी नहीं बताता क्योंकि उसे कुछ भी बताने से मना किया गया होता है। कि तभी वहाँ पर मेंग आ जाती है और वो ताई की सारी बातें सुन लेती है। तो मेंग ताई को बताती है कि पाल हमारे फार्म पर काम करती थी और तुम्हारे एक्सीडेंट से पहले पाल ने हमारे फार्म से बहुत सारे पैसे चुराए थे और तुम उसी को पकड़ने के लिए उसके पीछे गए थे और तुम्हारा तभी तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया था और तुम्हारे एक्सीडेंट के बाद पिन बहुत ही डिप्रेस हो गई थी और उसे पाल से नफरत हो गई थी, इसलिए वो पाल का नाम सुनना पसंद नहीं करती, इसलिए पिन के सामने भूल कर भी पाल का नाम मत लेना। तो ताई आंटी मैंग की कही हुई बातों पर यकीन कर लेता है। आगे ताई का सर दर्द दिन ब दिन बढ़ता जा रहा होता है और उसकी आंखों की रोशनी भी कम हो रही होती है। तो वो लोग बैंकॉक जाते हैं ताई को दिखवाने के लिए। तो ताई को हॉस्पिटल में एक फोन मिलता है और वो फोन किसी और का नहीं बल्कि पाल का होता है। कि तभी उधर से पाल आ रही होती है। तो ताई जैसे ही पाल को देखता है तो वो उससे बात करने के लिए जाता है, पर पाल उसे देखकर वहां से भाग जाती है। तो ताई भी उसका पीछा नहीं छोड़ता और उसके पीछे पीछे उसकी बस्ती पहुंच जाता है, जहां पर उसकी मुलाकात अपने बेटे टैन से होती है। पर वो अपने बेटे को नहीं पहचान पाता क्योंकि वो पास्ट की सारी बातें भूल गया होता है। तो ताई तान को जैसे ही देखता है तो वो समझ जाता है कि ये पाल का बेटा है। तो वो दोनों साथ में बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और तान ताई से अपनी लाइफ की बहुत बातें शेयर भी करता है। तो ताई को तान के लिए बहुत बुरा लगता है कि इसे पैसों की कमी की वजह से ऐसी लाइफ जीनी पड़ रही है। आगे तान ताई को घर लेकर आता है, तभी ताई की तबीयत अचानक खराब हो जाती है। तो तान ताई को अपने रूम में जाकर सोने को कहता है। आगे जब पाल घर आती है और वो ताई को अपने बेड पर सोया हुआ देखती है, वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे पाल अपने बेटे से पूछती है तो उसका बेटा उसे पूरी बात बताता है। तो पाल पहले अपने बेटे को खूब डांट लगाती है कि वो एक स्ट्रेंजर को अपने घर में कैसे ला सकता है। उसके बाद वो अपने बेटे को कहती है कि वो ताई को अपनी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में कुछ भी ना बताए और ना उसे ये बताए कि उसका पापा कौन है। आगे ताई उठता है और वो पाल को उसका फोन देता है और कहता है मैं तुम्हारा फोन देने ही तुम्हारे पीछे भागा था, लेकिन तुमने मेरी बात सुने बिना ही तुम वहाँ से भाग गई, वैसे तुम मुझसे भाग क्यों रही थी? तो पाल इस बात का उसे कोई जवाब नहीं देती और उसे thank you कहकर वहाँ से जाने को कहती है।
तो ताई चुपचाप वहाँ से जाने लगता है, पर उसे पाल से मिलकर अपनेपन का एहसास होता है, पर वो फीलिंग्स किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता।
आगे कुछ गुंडे पाल को किडनैप कर लेते हैं और उससे पैसे मांगने लगते हैं क्योंकि पाल ने उन लोगों के काम में टांग अड़ाया होता है जिस वजह से उन्हें नुकसान हुआ होता है, इसलिए वो सारे गुंडे पाल से पैसे मांगने लगते हैं। लेकिन सही टाइम पर हमारा हीरो वहाँ पर आ जाता है क्योंकि हीरोइन मुसीबत में हो और हीरो ना आए ऐसा हो ही नहीं सकता। और वो उन सारे गुंडों से हमारी हीरोइन को बचा लेता है और उसे सही सलामत घर वापस लेकर आता है। और यहाँ पर ताई पाल से पूछ ही लेता है कि क्या हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं। तो पाल उसे चाह कर भी ये बात नहीं बताती और कहती है कि हम दोनों एक दूसरे को नहीं जानते, इससे अच्छा होगा कि हम दोनों एक दूसरे से दूर रहें। और पाल ये कहकर वहाँ से चली जाती है, पर ताई पाल से दूर नहीं रह पाता। और यहाँ पर ताई को ये बात पता चल जाती है कि पाल वही लड़की है जो
उसके फार्म से पैसे लेकर भागी थी, पर उसे ये बात नहीं पता चलती कि पाल उसकी वाइफ है।
आगे ताई याओ के जरिए पाल के बारे में पता लगाने की कोशिश करता है तो याओ बताती है कि पाल बहुत ही अच्छी लड़की है। तान जब प्रेग्नेंट थी तभी उसके पति की मौत हो गई थी।
तो बेचारी ने अकेले सारी मुश्किल हालातों को पार करके अपने बच्चे को जन्म दिया, उसकी अच्छी परवरिश करने की कोशिश की। मैं जानती हूँ उसने आप लोगों के साथ बहुत बुरा किया है, लेकिन प्लीज उसे माफ कर दीजिए। उसकी हालत ऐसी नहीं है कि वो आप लोगों का पैसा लौटा सके। ताई कहता है तुम टेंशन मत लो, मैं पाल से पैसे नहीं मांगूंगा और ना ही उस पर केस करूंगा। तो याओ ये बात सुनकर खुश हो जाती है।
पर ताई को पाल के लिए बहुत बुरा लगता है कि उसने इतनी गरीबी देखी। दूसरी तरफ पिंक की हालत दिन ब दिन और खराब होती जा रही होती है तो डॉक्टर उसे सजेस्ट करती है कि अगर वो
अपने पति को अपनी पूरी सच्चाई बता दे तो शायद उसे राहत मिलेगी
और उसके दिल का बोझ कम होगा और उसे सुकून मिलेगा।
तो पिंक अपने पति को बता देती है कि वो पागल खाने में अपना इलाज करवा रही है, पर उसे ये बात नहीं बताती कि उसके साथ जो हादसा हुआ था उस वजह से वो मेंटली इल है। बल्कि ताई को ये लगता है कि उसके एक्सीडेंट की वजह से जो पेन डिप्रेस हुई थी उसी की वजह से वो थोड़ी मेंटली इल हो गई है। इसलिए ताई पिन को कहता है तुम जल्द से जल्द ठीक हो जाओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। तो पिन ये सब सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है। आगे ताई फिर से टेन से मिलने के लिए जाता है। वहाँ जाकर पता चलता है कि टेन अपने पापा को बहुत मिस करता है, वो ये बात अपनी मॉम को नहीं बता सकता क्योंकि उसकी मॉम ये सब जानकर दुखी होगी।
पर
तो ताई को टेन के लिए बहुत बुरा फील होता है, इसलिए वो उसके साथ ज्यादा से ज्यादा टाइम स्पेंड करता है ताकि उसे उसके पापा की कमी महसूस ना हो। और टेन भी ताई के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत ही खुश होता है। आगे जब इन सब के बारे में पाल को पता चलता है तो उसे ताई पर बहुत ही गुस्सा आता है और वो ताई को धमकी देती है कि वो उसके बेटे से दूर रहे क्योंकि वो नहीं चाहती कि उसका बेटा इन सब की वजह से बिगड़े। तो ताई टेन को गुड बाय कहकर वहाँ से चला जाता है।
इधर साथेब के सर से अभी तक पाल के प्यार का भूत नहीं उतरा होता है और वो अभी भी पागलों की तरह पाल को ढूंढ रहा होता है।
तो उसकी सेक्रेटरी दुंग जाई जो कि साथेब से जी जान से प्यार करती है और वो साथेब की खुशी के लिए किसी भी हद तक जा सकती है, इसलिए वो उसकी खुशी के लिए पाल को ढूंढ लेती है। तो साथेब पाल से मिलने के लिए जाता है, लेकिन उससे पहले ही साथेब की मॉम को उसके बारे में पता चल जाता है और वो पाल से मिलने के लिए चली जाती है और वो पाल को धमकी देती है कि वो उसके बेटे की लाइफ में दोबारा ना आए क्योंकि उसकी अब शादी हो चुकी है।
कि
तो पाल साथेब की मॉम को कहती है कि मुझे भी साथेब में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, मेरी शादी हो चुकी है और मेरा छह साल का बेटा है, इसलिए उन्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि वो साथेब की लाइफ में कभी भी वापस नहीं आएगी।
आगे साथेब की मॉम साथेब को बताती है कि वो पाल से दूर रहे क्योंकि वो शादीशुदा है और
और एक बच्चे की माँ है, इसलिए वो उससे दूर रहे और अपनी शादीशुदा लाइफ पर फोकस करे क्योंकि लीलावती को अगर इस बारे में पता चल गया तो वो अपने पापा को कहकर हमें पूरी तरह बर्बाद कर सकती है। तो साथेब अपनी मॉम की सारी बातें सुन लेता है पर उनकी एक भी बात पर अमल नहीं करता क्योंकि वो पाल से बहुत प्यार करता है और वो पाल को पाने के लिए
किसी भी हद से गुजर सकता है।
आगे साथेब पाल को एक ड्रीम हाउस में इनवाइट करता है जो बिल्कुल पाल के अकॉर्डिंग बनाई गई होती है। तो पाल साथेब के ऐसे बिहेवियर को देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो साथेब कहता है मुझे पता है तुम्हारा पति अब इस दुनिया में नहीं है और तुम एक बच्चे के साथ उस छोटी सी झोपड़ी में रह रही हो, वहाँ रहना कितना मुश्किल हो रहा होगा ना। तुम्हें पता है ना कि मैं अभी तुमसे प्यार करता हूँ, तो प्लीज मेरी लाइफ में वापस आ जाओ। पर पाल उसकी एक बात भी नहीं सुनती और कहती है मैं शादीशुदा हूँ और एक बच्चे की माँ हूँ और तुम भी शादीशुदा हो, इसलिए तुम अपनी शादी पर फोकस करो। और पाल उसके प्रपोजल को रिजेक्ट करके वहाँ से चली जाती है।
आगे पाल का उस बस्ती में रहना मुश्किल हो गया होता है क्योंकि साथेब और ताई दोनों को ही उसके अड्डे के बारे में पता चल गया होता है, इसलिए वो उस बस्ती को छोड़ने का प्लान बनाती है। जब ये बात
ताई को पता चलती है तो वो पाल को रोकने के लिए जाता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि अगर उसने ये बस्ती छोड़ दिया तो उसके बेटे पर इसका बहुत ही बुरा असर पड़ेगा, क्योंकि उसके बेटे के सारे दोस्त यहीं पर है और वो इसी स्कूल में पढ़ता है। तुम्हें पता है ना पहले ही वो अपने पापा की वजह से इतना डिप्रेशन में है, अगर तुम उसके साथ ऐसा करोगी तो वो और डिप्रेस हो जाएगा। तो पाल कहती है वो मेरा बेटा है और मेरा बेटा डिप्रेस नहीं है, वो बहुत खुश है मेरे साथ।
तो ताई कहता है तुम्हें नहीं पता पर तुम्हारा बेटा अपने पापा को बहुत मिस करता है।
और इसी बात को लेकर दोनों में लड़ाई हो जाती है। तो पाल ताई को धक्का देती है और उसे उसके मामले से दूर रहने को कहती है। तो ताई भी गुस्से से वहां से चला जाता है। आगे पाल समझ जाती है कि उसके बेटे को एक पापा की जरूरत है जो उसकी सारी ख्वाहिशों को पूरी कर सके। तो पाल जैस के पास जाती है जो कि एक सैलून चलाता है और उसका पाल पर बहुत सालों से क्रश भी होता है और वो हमेशा पाल को अपनी वाइफ बनाने के सपने भी देखता है। तो पाल जैस को शादी के लिए प्रपोज कर देती है और जैस भी हाँ कर देता है। आगे वो दोनों मिलकर टैन को इस बारे में बताते हैं, पर टैन जैस को अपने पापा के रूप में एक्सेप्ट नहीं करता और वो अपनी मोम को कहता है कि वो उनसे शादी ना करे। और यहाँ पर टैन जिद करने लगता है तो पाल को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो अपने बेटे को खूब मारती है। तो टैन मुंह फुलाकर घर के अंदर चला जाता है और उसे लगता है कि उसकी मॉम उससे प्यार नहीं करती और वो इसी वजह से घर छोड़कर भाग जाता है। जब पाल को इस बारे में पता चलता है तो वो अपने बेटे को ढूंढने के लिए हर जगह पागलों की तरह फिरती रहती है, पर उसे कहीं भी अपने बेटे का पता नहीं मिलता। इधर टैन एक लेडी से टकरा जाता है तो वो उस लेडी का फोन मांगकर ताई को कॉल करता है। तो ताई टैन से मिलने के लिए जाता है और उसे समझा बुझाकर घर वापस लेकर आता है और उसे पूछता है कि आखिरकार क्या बात है। तो टैन उसे पूरी बात बता देता है कि उसकी मॉम
जैस से शादी करने वाली है और मैं कभी भी जैस को अपने पापा के रूप में नहीं देख सकता, मैं उन्हें अंकल मानता हूँ, मैं उन्हें पापा नहीं बना सकता, पर मेरी मॉम मुझसे ज्यादा
उस अंकल से प्यार करती है इसलिए उन्होंने मुझे मारा। तो ताई को टैन के लिए बहुत बुरा लगता है तो वो उसे शांत करता है।
साथे फिर से पाल को परेशान करने के लिए उसके घर पर आ जाता है। तो यहाँ पर
सातेब को बताती है कि पाल जैस से शादी करने वाली है इसलिए अब वो उसका पीछा छोड़ दे। ये बात जानकर तो सातेब का मुंह कुत्ते जैसा हो जाता है और बेचारा कुछ भी नहीं कर पाता और उसकी सेक्रेटरी उसे बहला फुसलाकर वहाँ से लेकर चली जाती है। आगे पाल को जब पता चलता है कि उसका बेटा ताई के घर पर है तो वो सीधा ताई के घर जाती है और उसे खींचकर एक तमाचा मारती है और कहती है मैंने तुम्हें कहा था ना मेरे बेटे से दूर रहो, फिर तुम मेरे बेटे के करीब क्यों आए। तो याओ उसे बताती है कि इसमें ताई की कोई गलती नहीं है, बल्कि उसका बेटा खुद उसके साथ इसके घर पर आया है। तो पाल को अपने किए पर पछतावा होता है। उसके बाद वो अपने बेटे के पास जाती है और उसे जबरदस्ती अपने घर ले जाने लगती है, पर उसका बेटा जाने से मना कर देता है।
वो अपनी मॉम की शादी उस जज से नहीं होते हुए देख सकता और उसे लगता है कि उसकी मॉम उससे प्यार भी नहीं करती, इसी वजह से वो ताई के साथ ही रहने की जिद करता है। तो ताई
पाल को कहता है कि आज रात वो उसे यहीं पर रहने दे, कल उसका गुस्सा शांत हो जाएगा तब वो उसे लेकर चली जाए। तो पाल अपने बेटे को वहीं पर छोड़कर गुस्से से वहां से चली जाती है। आगे ताई और टैन एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं, एक दूसरे के साथ खूब मस्ती करते हैं और साथ में जाकर सो जाते हैं। और ताई को टैन के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत ही अच्छा लगता है। इधर साथ ही पाल की वजह से पूरी तरह पगला गया होता है, तो उसकी सेक्रेटरी उसे शांत करती है और कहती है आप पाल से प्यार करते हैं ना और उसे पाना चाहते हैं ना, तो मैं इसमें आपकी मदद करूंगी, मैं आपसे वादा करती हूँ आपकी पाल आपके पास होगी। अगले दिन पाल अपने बेटे को लेने के लिए जाती है तो उसे पता चलता है कि उसके बेटे की तबीयत खराब हो गई है और साथ में ताई की भी तबीयत खराब हो गई है। तो वो उन दोनों से पूछती है कि एक रात में आखिरकार तुम दोनों ने ऐसी क्या तूफानी कर दी जो तुम दोनों की तबीयत एक साथ खराब हो गई। तो वो लोग अपना सीक्रेट पाल को नहीं बताते। आगे पाल उन दोनों को मेडिसिन देती है, पर ताई की आंख कमजोर होती है जिस वजह से वो मेडिसिन नहीं खा पाता। तो पाल अपने हाथों से उसे मेडिसिन खिलाती है। तो ताई ये देखकर देखता ही रह जाता है क्योंकि उसे पाल के साथ टाइम स्पेंड करके बहुत ही अच्छा लग रहा होता है।